जैसा कि आप जान रहे हैं, सात बजे आपकी रीजनिंग की क्लास है और आज हमारे साथ एक नए एजुकेटर है जिनका नाम है राहुल सर। इनके विषय में थोड़ा सा मैं आप लोगों को इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ, फिर आगे की क्लास सर कंटिन्यू करेंगे। लेकिन उसके पहले फटाफट आप सभी लोग लाइव आ जाइए और क्लास में ज़्यादा हम बातें नहीं करेंगे क्योंकि राहुल सर को पूरा का पूरा लेक्चर लेना है। लेकिन कल का लेक्चर जो है मैंने रीजनिंग का लिया था और आगे से पूरा का पूरा रीजनिंग का जो लेक्चर है आपको राहुल सर कंटिन्यू करेंगे। मैं राहुल सर के विषय में थोड़ा सा बता दूँ, राहुल सर एक्चुअली बहुत समय से रीजनिंग पढ़ा रहे हैं और बहुत अच्छी फैकल्टी है। अगर मैं ऑफलाइन क्लासेस की बात करूँ और जैसे ही क्लास यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे आपको ये समझ में आने लगेगा कि अभी जो ये क्रैश कोर्स आपका हम रन करने वाले हैं, जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था कि हम मैथ्स, रीजनिंग, जीएस, इंग्लिश सब रन करेंगे और बोला था कि क्वालिटी का जो कंटेंट रखने वाले बहुत अच्छा रखने वाले हैं। इस वजह से जो हमारा टीम है वो बहुत अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं। इस वजह से हम राहुल सर को लेके आए हैं। जो क्लास यहाँ से राहुल सर कंटिन्यू करेंगे उसके बाद तीन चार क्लास के बाद आपको समझ में आएगा क्यों हम राहुल सर को प्लेटफॉर्म पे लेके आए हैं। तो अगला जो क्लास है, जो बाकी का जो चीज़ है वो राहुल सर जो है डिस्कस करेंगे पूरा का पूरा। तो मैं माइक सर को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। सर आपकी class continue करेंगे।
Thank you sir
Okay sir.
thank you sir नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा आपका स्वागत करता हूँ सीजीएल एप्टीट्यूड पाठशाला में। मैं आपका रीजनिंग का नया एजुकेटर हूँ और बहुत सारी चीजें आपसे बात करना चाहता हूँ, बहुत सारी चीजें आपको बताना चाहता हूँ। और सबसे बड़ी चीज ये है कि हम पहले कुछ डिस्कशन मुझे करने को कहा गया है, वो मैं डिस्कस कर लेता हूँ, उसके बाद बात करते हैं। जैसे आप यहाँ देखेंगे एसएससी सीजीएल सीपीओ, यहाँ रीजनिंग की क्लास कितने बजे आ रही है? सात बजे। तो प्लीज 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 आप लोग हर बार हर रोज मुझसे पढ़ने के लिए यहाँ पर इतने टाइम जरूर प्रेजेंट हो जाए। बाकी को पूरा का पूरा शेड्यूल यहाँ पर लिखा हुआ है। आपकी करंट अफेयर्स की क्लास सात बजे आ रही है, वोकैब की क्लास आठ बजे आ रही है, हिंदू एनालिसिस नौ बजे, स्टेनो स्पेशल ग्यारह बजे आ रहा है। सुबह की क्लास है ये। जबकि एसएससी जीडी का जो बैच है वो हिंदी बारह बजे आ रही है, जनरल साइंस एक बजे, मैथ दो बजे और रीजनिंग तीन बजे आ रही है। जबकि यहाँ पर एसएससी सीजीएल की जो रीजनिंग है वो मैं लेने वाला हूं। मेरा नाम राहुल मिश्रा है, एक बार मैं फिर से आपको सब बता दूं। और काफी सालों का एक्सपीरियंस है मुझे पढ़ाने का, तो रीजनिंग में काफी सालों से पढ़ा रहा हूं और मैं रीजनिंग के बारे में थोड़ी सी आपसे बात भी करना चाहता हूं। तो फिलहाल क्लास जनरल साइंस छह बजे, रीजनिंग सात बजे, मैथ्स आठ बजे और इंग्लिश दस बजे। तो शुरू कर रहे हैं रीजनिंग के बारे में। देखिए बेसिकली अगर रीजनिंग की बात की जाए तो रीजनिंग के बारे में मैं अक्सर स्टूडेंट से ये सुनता हूं कि रीजनिंग तो मुझे आती है, रीजनिंग का क्या करना है यार, वो कौन पढ़ता है, होगा ऐसे ही कर लेंगे वैसे ही कर लेंगे। जी नहीं, एक्चुअल में क्या है, ये सोचना मेरे हिसाब से थोड़ा सा गलत है। मैं मानता हूं आपको रीजनिंग आती है, सबको आती है। आप ये मान के चलिए कि अगर 20 लाख लोग एसएससी सीजीएल का फॉर्म भर रहे हैं, मैंने एक छोटा सा आंकड़ा लिया है, इससे भी ज्यादा लोग भरते हैं। अगर एसएससी सीजीएल का एग्जाम देने जा रहे हैं तो समझिए 20 लाख में कम से कम 20 लाख 25 क्वेश्चन में से 20 करके आएंगे।
अब 25 में अगर आपने 20 करके आए हो तो आपने कोई तोप नहीं मारा है। तोप मारने का मतलब समझते हैं ना, आपने कुछ भी बढ़िया नहीं किया है। अगर आप बढ़िया करना चाहते हैं तो 25 में 25 करिए। अब 25 में 25 करने के लिए आपको सब कुछ आना चाहिए, और आपको तो ये तो पता ही हो गया वो इतने दिन पढ़ते पढ़ते कि सब कुछ आने के लिए पढ़ना बहुत जरूरी है, और पढ़ना बहुत जरूरी है, पढ़ने के लिए मेहनत बहुत जरूरी है। दो बातें मैं जल्दी से अपनी बात को खत्म करूँगा। रीजनिंग के केस में मैं आपको बता दूँ, रीजनिंग तीन तरह की होती है। एक होती है वर्बल, एक है नॉन वर्बल, पूरा कंटेंट इसी से डिसाइड होता है, और एक होती है लॉजिकल। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देने के बाद कुछ ना कुछ जरूर पढ़ा के जाऊँगा आज, परेशान मत हो, बिल्कुल भी परेशान मत हो। वर्बल की अगर बात की जाए तो वर्बल में ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिनको आप पेन से सॉल्व कर सकते हो, लिख सकते हो। अरे ये कैलकुलेशन करेंगे, कैसे करेंगे, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन वर्बल में आएँगे। और अगर नॉन वर्बल की बात करें तो नॉन वर्बल सिर्फ देख के आंसर करना होता है। Paper folding, paper cutting, mirror image, इस तरह के सारे क्वेश्चन नॉन वर्बल में आते हैं। अगर हम लॉजिकल की बात करें तो लॉजिकल आज की डेट में एकदम ये समझ लीजिए कि परेशान किए हुए लोगों को। एक चैप्टर होता है स्टेटमेंट और एजम्पशन, कथन और पूर्व धारणा, कथन और निष्कर्ष, कथन और तर्क। ये तीन चैप्टर ऐसे हैं जो शायद ही आपको किसी किताब में या कहीं ऐसे पढ़ने को मिले जो कंसेप्ट क्लियर करते हो। लेकिन चिंता मत करिए, मैंने इसके ऊपर काफी मेहनत की है, काफी काम किया है, तो उम्मीद करता हूँ ये जब मैं आपको पढ़ाऊँगा तो आपको बहुत ज्यादा क्लियर होगी। फिलहाल अब वर्बल है, नॉन वर्बल है, नॉन लॉजिकल है, तो वर्बल, नॉन वर्बल और लॉजिकल अगर एसएससी के लिहाज से देखा जाए तो सभी आते हैं, लेकिन अगर वर्बल का पार्ट देखेंगे तो वो 70 से 80% तक रहता है। और लॉजिकल के लिए तो मैं आपको बता दूँ उससे दो क्वेश्चन जरूर आएँगे आपसे, स्टेटमेंट और एजम्पशन के दो क्वेश्चन निश्चित रूप से पूछे जाएँगे। तो यहाँ पर अगर हम ये चैप्टर लॉजिकल रीजनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो दो नंबर पा जाएँगे। नॉन वर्बल की बात करी जाए तो नॉन वर्बल में तीन से चार क्वेश्चन रहते हैं, तो इसी तरह से मैंने उसको डिसाइड किया है कि तीन से चार क्वेश्चन आपको यहाँ पर नॉन वर्बल से मिलने वाले हैं आपके पेपर में। एसएससी सीजीएल 2018 जो आ रहा है, जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं और मेरे साथ बने हुए हैं, तो वो नॉन वर्बल में तीन से चार क्वेश्चन आएँगे। अब मेरा जो मकसद है वो आपको हर में, यानी कि चाहे वर्बल हो, चाहे वो नॉन वर्बल हो, चाहे वो लॉजिकल हो, इतने अच्छे से समझा देना कि रीजनिंग का डर खत्म हो जाए। वैसे रीजनिंग से आप डरते नहीं है, कोई बात नहीं। थोड़ी सी और बात करना चाहता हूँ कि रीजनिंग के आगे लिखा होता है रीजनिंग एबिलिटी, और अगर मैं मैथ की बात करूँ तो मैथ के आगे लिखा होता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। अब थोड़ा सा मुझे कमेंट वगैरह करिए कि एप्टीट्यूड का मतलब क्या होता है और एबिलिटी का मतलब क्या होता है। बहुत छोटा सा फर्क है, इससे आपको समझ में आ जाएगा रीजनिंग पढ़ने का तरीका क्या होता है। एक्चुअल में जब तक आप एग्जाम पास होने के लिए रीजनिंग पढ़ते हैं तब तक रीजनिंग नहीं आती। रीजनिंग को पढ़िए ज्ञान पाने के लिए, अपनी बुद्धि क्षमता को विकसित करने के लिए। तो मैं अब यहाँ पे थोड़ा सा बात करता हूँ। एबिलिटी का मतलब होता है योग्यता।
योग्यता कहीं से पाई नहीं जाती, वो आपके अंदर पहले से ही मौजूद होती है। जबकि एप्टीट्यूड का मतलब होता है अभिरुचि। अभिरुचि डेवलप की जाती है। जब दुनिया में कुछ नहीं था, कोई मैथ डेवलप नहीं हुई थी, कोई साइंस डेवलप नहीं हुई थी, तो सबसे पहले रीजनिंग आई थी। इंसान ने देखा कि उसने बीज फेंक दिए कहीं पर, उसे पौधे उगाए, रीजनिंग लगा दी, यार हर बार डालेंगे तो पौधे उगेंगे। सूरज को उगता देखा, अरे हर रोज सूरज यहीं से उगता है, ये तो पूरब है, रीजनिंग लगा दी। तो जब कुछ नहीं था तब भी रीजनिंग थी, एकदम रीजनिंग थी। किसी ने कमेंट किया है एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड मींस एबिलिटी। जी नहीं, एप्टीट्यूड का मतलब होता है अभिरुचि, यानी कि इंटरेस्ट। फिलहाल आप काफी सारे कमेंट्स कर रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं सीधे चैप्टर पर आ जाता हूं। एक चैप्टर मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं आपके लिए, और वो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, और वो नॉन वर्बल का पार्ट है, मतलब कि वो सीधे सीधे देख के आंसर करने वाला है। और उस चैप्टर का नाम है काउंटिंग ऑफ फिगर्स। धीरे धीरे ये चैप्टर भी डेवलप हुआ है। काउंटिंग ऑफ फिगर्स का मतलब ये होता है कि पहले बड़ा आसान से क्वेश्चन आते थे, ट्रायंगल दे देते थे, गिन लो बेटा ट्रायंगल कितने हैं, स्क्वायर आ जाते थे, स्क्वायर गिन लो। और अगर पूछा जाए कि अब जैसे क्वेश्चन आ रहे हैं तो अब वो क्या कर रहे हैं, वो उनको पता चल गया कि आपको ट्रिकें पता हो गई हैं। मैं भी आपको ट्रिक बताऊँगा, लेकिन मैं ट्रिक के साथ साथ अब जो मॉडर्न क्वेश्चन आ रहे हैं उनके बारे में भी बात करूँगा आपसे। मॉडर्न क्वेश्चन क्या है, उसमें ट्रिक भी मिली होगी आपको, काउंटिंग भी आनी चाहिए, यानी काउंटिंग जैसी एबिलिटी भी आपको आनी चाहिए। तीन पार्ट हैं इसके जो मैं आपसे डिस्कस करूँगा। सबसे पहला ट्रायंगल काउंटिंग, यानी कि हम सबसे पहले काउंट करना सीखेंगे ट्रायंगल, फिर उसके बाद हम स्क्वायर काउंट करना सीखेंगे, खूब सारे क्वेश्चन लगाएँगे इसमें, और फिर स्क्वायर के बाद हम रेक्टेंगल काउंट करना सीखेंगे। अगर हम रेक्टेंगल की बात करें या स्क्वायर की बात करें तो ये लगभग एक ही जैसे होते हैं, लेकिन इसमें बात थोड़ा सा मैं डिटेल में बात करूँगा। सबसे पहले बिना टाइम गंवाए मैं शुरू कर देता हूं आपका ट्रायंगल काउंटिंग। ट्रायंगल काउंटिंग करने के लिए मैं एक एक फिगर आपको देता जाऊँगा, आप पहले काउंट करिए, काउंट करके मुझे बताइए, और फिर उसकी ट्रिक मैं आपको बताऊँगा कि उसको कैसे काउंट करना है। फिर हम लोग उस क्वेश्चन से मिला मिला के अच्छे क्वेश्चन भी बनाएँगे। तो शुरू करते हैं फिलहाल ट्रायंगल काउंटिंग में। ट्रायंगल काउंटिंग में मैं आपको एक फिगर दे रहा हूं, जरा फटाफट से बताइएगा और टाइप करिएगा फटाक से कि यहां पर कितने ट्रायंगल हैं। जैसे मैं ये एक ये बना देता हूं, बताइए कितने ट्रायंगल हैं। हाँ जी, मजाक कर रहा हूं, यहां पर सिर्फ एक ट्रायंगल है। और एक आपने सुना होगा बिंगो टेढ़े मेढ़े आता है, हाँ वो इधर से देखा तो उधर ट्रायंगल, फिर इधर से देखा तो ट्रायंगल, उधर से देखा तो ट्रायंगल, ऐसे नहीं गिनना है। सिंपल बस ये देखना है कि ये कितना ट्रायंगल है, ये कितना ट्रायंगल है, सिर्फ एक ट्रायंगल है। मैं थोड़ा सा इसमें चेंज करता हूं, अगर मैं इसको ऐसे बना दूं, अब बताइए यहां कितने ट्रायंगल है। मैं थोड़ा सा कमेंट के ऊपर गौर कर लेता हूं कितने हैं यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, जल्दी जल्दी जल्दी। यहां पर बेटा जो आप अभी पुराने वाला ही काउंट कर रहे हो आप, ये वाला ट्रायंगल में बताएँ यहां पर कितने हैं।
कोई तो आंसर कर दो। एक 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 एक, हाँ वेरी गुड। यहां पर एक आंसर आया है मेरे पास तीन। अब तीन आना शुरू हो गया है, मैं खुश हूं कि तीन आना शुरू हो गया है, बहुत अच्छी बात है। देखिए एक छोटा सा ट्रायंगल ये है और एक छोटा सा, ओके, एक छोटा सा ट्रायंगल ये दिख रहा है आपको, और एक ट्रायंगल ये है और एक बड़ा वाला ट्रायंगल है, है ना। तो ओवरऑल मेरे पास कितने ट्रायंगल हो गए? दो छोटे और एक बड़ा। कितने ट्रायंगल हो गए? तीन। बिल्कुल सही। तो जिन लोगों ने तीन कहा था उन्होंने बिल्कुल सही किया है और बिल्कुल सही आंसर है, बहुत सही। आपको ये तरीका समझ में आया है। अभी मैंने इसकी ट्रिक नहीं बताई है, अभी हमने काउंटिंग की है। अभी काउंटिंग करने के बाद एक बार ट्रिक बताएंगे। जरा देखिए, अब एक नया फिगर मैं आपको दे रहा हूं, इसमें थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी आपको, कठिन हो जाएगा। देखें कैसे करते हैं, फटाक से बताएं यहां पे कितने ट्रायंगल हैं। मैं देख रहा हूं कमेंट सेक्शन पे, समझ में आ रहा है? बिल्कुल क्लियर है, चकाचक चल रहा है माहौल एकदम, कोई डाउट तो नहीं है। फिलहाल इसमें यहां पर आपको बताना है कितने ट्रायंगल है। अगर आप यहां पर बता लेते हैं तो उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, या आप काउंटिंग कर रहे हैं तो करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए, काउंटिंग करते रहिए। बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपके आंसर का वेट कर रहा हूं। अगर एक भी आंसर मुझे मिल जाएगा, वेरी गुड, एक आंसर मुझे मिला है। और ये डांस विद विशाल चौहान, आपके साथ नाचेंगे, बिल्कुल नाचेंगे, आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो बिल्कुल नाचेंगे। अरे वाकई सबने दस दस बता दिए, लग रहा है मुझे पढ़ाने की जरूरत ही नहीं, आपको पहले से आता है ये सब। तो यहां पर कितने ट्रायंगल हैं ये काउंट करते हैं, शुरू करते हैं। देखिए अब जब कभी भी आपके पास एक ऐसा ट्रायंगल आए, दो मिनट के लिए कमेंट सेक्शन रोक दीजिए, कुछ मत सोचिए, सिर्फ ये देखिए कि यहां पे पढ़ाया क्या जा रहा है। अगर एक ही आधार पर कई सारे त्रिभुज है, आधार समझते हैं बेस, यदि एक ही बेस पर कई सारे ट्रायंगल हैं तो अगर उन ट्रायंगल्स को काउंट करना हो, सबसे पहले ही चीज ध्यान रखें वापस, एक आधार पर कई सारे त्रिभुज होने चाहिए, यानी कि ये जो रहना चाहिए वो एक ही बेस पे रहना चाहिए। अगर ये ज्यादा चला गया तो गड़बड़ा जाएगा। जैसे कि एक बेस पे है तो बस कुछ नहीं करना है, बस नंबर लिखना है, जैसे एक दो तीन चार, ये नंबर लिख डालिए तो होगा चार तीन सात दो नौ और एक दस, और फिर इन सबको जोड़ डालिए, जैसे one plus two plus three plus four, और आंसर कितना आ गया? चार तीन सात दो नौ और एक दस। यानी इस सवाल का सही आंसर कितना है? दस। वेरी गुड। किसी ने बारह भी आंसर किया है? जी नहीं, यहां पर सिर्फ और सिर्फ दस ट्रायंगल है, आप इसको काउंट करके देख सकते हैं। और यहां पर आपको करना क्या है, जितना भी पार्टीशन किया गया है सब पे नंबर लिखना है। इंक्रीजिंग ऑर्डर में वन लिखेंगे, टू लिखेंगे, थ्री लिखेंगे और फिर फोर लिखेंगे, और फिर सबको क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। और सबको ऐड करने से आंसर हमारा कितना आ रहा है, टेन। मैं एक और छोटा सा क्वेश्चन आपको देने जा रहा हूं, मैं इसको हटा नहीं रहा हूं। एक और छोटा सा क्वेश्चन आपको देने जा रहा हूं, जल्दी से देखिए और यहां पर काउंटिंग करिए। मैं थोड़ी सी बस लाइनें बढ़ाने वाला हूं क्योंकि तरीका आपको पता चल गया है, और इसको काउंट करिए। यहां पर कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल है, इस फिगर में कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल है। Very good, very good, ten ten ten, very good. तरीका समझ में आया है? अगर समझ में आ गया है तो प्लीज ओके लिखिए, ओके लिखिए, ओके लिखिए।
यहाँ पर कितने ट्रायंगल हैं? अब जब तक तो जवाब नहीं देंगे मैं इसका आंसर नहीं बताऊँगा। फ़िलहाल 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 लिखिए जी, जल्दी लिखिए। Very good, good evening, good evening. हाँ, अंग्रेजी आती होगी तो बोलूँगा ना जरूर। चलिए आइए, तो यहाँ पर इसको काउंट करते हैं। कैसे काउंट करेंगे तो आएगा एक दो तीन चार पांच छह, यानी one two three four five six. आपने क्या लिखे? नंबर लिखे, और कहां तक नंबर लिखे? सिक्स। तो एक तरीका और है, या तो आप इसको जोड़ लीजिए, या आपने बचपन से आपको मार मार के पढ़ाया गया होगा, एक फॉर्मूला पढ़ाया गया होगा। क्या फॉर्मूला पढ़ाया गया है कि अगर यहां पर one plus two plus three plus four plus five and so on n तक जाना हो, तो अगर एन टर्म्स का सम निकालना हो तो उसका फॉर्मूला क्या होता है? एन टर्म्स के सम निकालने का फॉर्मूला होता है एन इंटू में n plus one divide by two. और एक्चुअल में आप यही तो कर रहे हैं। आपके पास अगर एन पार्टीशन है तो आप एन तक काउंटिंग करेंगे, एन तक एडिशन करेंगे। यहां छह तक था तो बस यही करिए, जो सबसे बड़ा नंबर हो जैसे छह, यहां सबसे बड़ा नंबर कितना है? सिक्स, तो सिक्स में सिक्स प्लस वन करिए। देखिए एन की जगह सिक्स रखा है मैंने और फिर एन प्लस वन करने जा रहा हूं, यानी सिक्स प्लस वन करने जा रहा हूं, तो सिक्स इंटू में six plus one and divide by two, answer कितना आ जाएगा? Twenty one. बिल्कुल आप ऐसे जोड़ के भी निकाल सकते थे, इसको करने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको काफी ज्यादा नंबर दे दिए तो जोड़ने में थोड़ा सा टाइम लगता है। आप फॉर्मूला लगाइए, कैसे करेंगे? यहां पे जो सबसे बड़ा नंबर है उसमें प्लस वन करें, डिवाइड बाई टू करें, मल्टीप्लीकेशन करने के बाद आ गया होगा। उम्मीद करता हूं ये चीजें समझ में आ गई होंगी। थोड़ा सा और आगे जाते हैं, इसमें थोड़ा सा और इसको कठिन बनाने की कोशिश करते हैं। अगर आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज ओके लिख के भेजें, ताकि मुझे समझ में आ जाए कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसकी स्पीड ठीक है, वो आपको समझ में आ रहा है। प्लीज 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 ओके लिख के भेजें। इसके बाद एक क्वेश्चन मैं और आपको देने जा रहा हूं। अभी तक देखिए मैंने इसके एप्लीकेशन नहीं यूज किए हैं। अगर मैं यहां पर इस तरह का एक फिगर बना दूं, थोड़ा सा वेट करिए, फिगर बनाने में टाइम लग रहा है मुझे, थोड़ा सा वेट करिए, सब्र रखिए और बताइए यहां पर कितने ट्रायंगल हैं। अगर फिगर कुछ इस तरह का आ जाए तो कितने ट्रायंगल होंगे? How many numbers of triangle here? Thank you, thank you, thank you so much, thank you so much. Okay लिखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा हक है कि आप मुझे thank you लिखें या ओके लिखें, और जो भी आपके पास वीडियो अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया है तो प्लीज इसे शेयर करें, प्लीज इसे लाइक करें, और अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसे जरूर शेयर करें। जरा यहां पर बताएंगे कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल है, एंगेज रहिए मेरे साथ, इसको काउंट करने की कोशिश करिए। मैं थोड़ा सा हट जाता हूं ताकि आप देख पाए यहां पर कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं, इसको कैसे काउंट करेंगे। ठीक, मैं ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए क्योंकि आपको बहुत कुछ पढ़ाना है मुझे, तो यहां पर कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल हैं ये कैसे निकालेंगे। देखिए हो क्या रहा है एक्चुअल में, जो हमने पढ़ाया अभी आपको उसमें सारे के सारे एक ही बेस पे कई सारे ट्रायंगल थे। अब यहां पर हो गया है बेस ही तीन हो गए हैं, जैसे एक बेस ये है, इसकी बात करूं मैं, एक सेकेंड में पेन का रंग बदल लूँ। यहाँ पर बात करें तो एक बेस ये है, एक बेस ये है और एक बेस ये है। कितने बेस हो गए? तीन। एग्जैक्टली आपको यही देखना है। अब यहाँ पर नंबर लिख लीजिए। पहले तो आप जितना सॉल्व करना आ रहा था आपको जैसे बताया वैसे सॉल्व करते रहिए। वन टू थ्री फोर, बहुत आसान सा है। इसको ऐड करेंगे तो ये कितना आ रहा था? दस। लेकिन इस बार एक बेस पे दस है, इससे ऊपर वाले पे भी दस होंगे, इससे भी ऊपर वाले पे दस होंगे, यानी ये हुए दस, ये हुए दस और ये भी क्या हुए दस। तो यहाँ पर मेरे पास कितने ट्रायंगल आ जाएँगे? Ten multiply by three equal to thirty. उम्मीद है ये चीज आपको समझ में आई होगी। जी नहीं, 31 नहीं होगा, 28 नहीं होगा, 45, ओ माय गॉड, कुछ लोग तो अंदाजा लगा रहे हैं, बिल्कुल अंदाजा मत लगाइए। यहां पर ओनली 30 ट्रायंगल्स हैं। इसका मतलब यह है कि आप मेथड वही रहेगा आपका, आपको बस क्या करना है, इसको ऐड करना है। ऐड करने के बाद जितने भी पार्टीशन किए गए हैं, जैसे कितना पार्टीशन है, एक, ये दूसरा वाला पार्टीशन और ये तीसरा वाला पार्टीशन, यानी जितने पार्ट इसके किए गए हैं उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। जैसे कितने पार्ट किए, one two three, ten into three it will be thirty. उम्मीद है ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब तो ये तो थे बेसिक क्वेश्चन, ये सबको आते हैं। अब जो क्वेश्चन आपके पास आने वाला है ना, वो आपको हिला के रख देगा और डेफिनेटली हिला के रख देगा। मैं देखूंगा जरा कितने लोग इसका सही आंसर करते हैं। सही लोग, अ, कई लोग इस पर हैं, ऑनलाइन हैं, और देखता हूं इतने सारे लोगों में उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन का फिगर बना रहा हूं मैं। एक्चुअल में जो मैंने आपको पढ़ाया मैं उसका एप्लीकेशन करवाने जा रहा हूं आपसे। एक बार क्वेश्चन आया था ऐसा ही, और आपको अभी यहां पे काउंट करके बताना होगा कि कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल हैं। मैं एक बड़ा फिगर लेने जा रहा हूं, जैसा कि आपके सीजीएल पूछ सकता है, क्योंकि उसको पता है कि आपको ये ट्रिक पता है, तो वो कुछ ना कुछ नया करेगा, और ये है वो नया वाला फिगर। अब मैं आपके आंसर का वेट करूंगा। How many number of triangles are there, kindly count it. अगर मैं हट जाऊं सामने से तो ये फिगर है आपके सामने, आपको बताना है यहां कितने ट्रायंगल हैं, यहां पर कितने ट्रायंगल हैं। आपका आंसर का वेट कर रहा हूं मैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> कुछ अच्छे अच्छे कमेंट आ रहे हैं, हम लोग हिल ही गए आए हैं सर, ओके ओके ओके। नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं है, मेरा मतलब ये है कि आप मेरे साथ बने रहें और आपको जो भी नहीं आता है वो अच्छे से सीखें। आप मेरे साथ बने रहिए, मेरे पास जो भी है वो मैं सब आपको दे दूंगा। और इसका मतलब जितना, जितना मुझे आता है, अगर मेरे पास आठ नौ साल का एक्सपीरियंस है तो आपके पास आठ साल का एक्सपीरियंस तो आने ही वाला है, प्लस आप भी तो पढ़ रहे हो, वो भी आपके पास आने वाला है। तो प्लीज आप बस मेरी एक, एक बात मान लीजिए, इसको थोड़ा सा लाइक वाइक कर दीजिए, मुझे थोड़ा सा अच्छा लगेगा। और मैं ये क्वेश्चन आपको बताने जा रहा हूं, लेकिन मैं थोड़ा सा वेट कर रहा हूं, शायद कोई मुझे काउंट करके बता दे। हाँ वेरी गुड, और 42, 44, 60 और बढ़ रहे हैं यहां तो 28, 42, 42, 6, 56, 42, 40, 40, 40, हमको नहीं पता है बिल्कुल, उसके लिए मैं मौजूद हूं यहां पर। 42, 46, ठीक, वेरी गुड, ठीक। अब यहां पर हम लोग ज्यादा टाइम नहीं गंवाते हैं क्योंकि हमें आगे भी बढ़ना है, हमें आगे भी चीजें सीखनी है। तो यहां पर नंबर ऑफ काउंट, अ, ट्रायंगल्स कितने हैं इसको काउंट करना शुरू करते हैं। देखिए अगर देखा जाए तो इस फिगर में सिमेट्री है, क्या है? सिमेट्री। किसी भी काउंटिंग ऑफ फिगर में सबसे पहले नोटिस करने वाली चीज होगी सिमेट्री। अब हम बच्चों वाली चीजों से बाहर आ गए हैं, अब हम उस जगह से बाहर आ गए हैं जो सबको आता है, अब हम उस जगह आ गए हैं जो किसी को नहीं आता है, जो कम लोगों को आता है। और काफी सारे अच्छे आंसर आ रहे हैं, लेकिन मैं अभी भी सही आंसर नहीं बता रहा हूँ। देखिए क्या करेंगे, इसमें सिमेट्री है। सिमेट्री का मतलब होता है सममिति, ऊपर है नीचे भी है, जैसा ऊपर है वैसा ही नीचे है, है ना। तो ये कौन सी लाइन इसको डिवाइड कर रही है, ये मैं थोड़ा सा पेन का कलर चेंज करता हूँ, थोड़ा सा बस, ये रेड ले लिया मैंने। यहाँ पर आप क्या करेंगे, पहले इसको ऊपर वाले काउंट कर लीजिए, नीचे वाले काउंट कर लीजिए। One two three four five six, यानी ऊपर वाले फिगर को अगर मैं काउंट करूँ तो क्या मैं इसको गिन-, गिनूं दोबारा कि आप जोड़ लेंगे? आप बिल्कुल जोड़ लेंगे, छह पांच ग्यारह, चार पंद्रह, तीन अठारह और तीन कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन। यानी अगर मैं इस वाले फिगर की बात करूँ तो ऊपर वाले में कितने हैं ट्वेंटी वन, और अगर मैं नीचे वाले की बात करूँ तो ये बिल्कुल उसी तरीके का है, तो इसमें भी कितने होंगे ट्वेंटी वन। तो कई लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया था, उन्होंने ट्वेंटी वन प्लस ट्वेंटी वन करके कितना कर दिया था, फोर्टी टू कर दिया था। कितना कर दिया था फोर्टी टू, लेकिन यहाँ पर फोर्टी टू नहीं है, अफसोस अफसोस फोर्टी टू नहीं है। तब कितने हैं फोर्टी एट। और बताएँ, और बताएँ, मैं वेट कर रहा हूँ, सिक्सटी थ्री, और बताएँ, और बताएँ। ठीक, अब इसका बिल्कुल सही आंसर देने वाले हैं हम लोग। यहाँ पर आप देखिए ये लाइन टेढ़ी है, टेढ़ी का मतलब ये टिल्ट हो गई है यहाँ पर आके, तो इस पर ट्रायंगल नहीं बनेगा, लेकिन ये एक लाइन है जो हर ट्रायंगल को बेस प्रोवाइड कर रही है। क्या प्रोवाइड कर रही है? बेस। और अगर इसकी बात करें तो इस पर पहला ट्रायंगल ये बन रहा है, आप देख पा रहे हैं ये वाला ट्रायंगल बन रहा है इस पर, समझ पा रहे हैं? ओके लिख के भेजें। ये यहाँ पर बन रहा है और फिर इसके बाद अगला ट्रायंगल यहाँ पर बन रहा है, तो ये हो गया एक और ट्रायंगल इसी बेस पर, इस आधार पर, इस बेस पर, और एक ट्रायंगल इधर भी बन रहा है। वेरी गुड। अगर मैं उस ट्रायंगल के टॉप पकड़ूं, टॉप, टॉप मतलब ये और ये और ये, तो इस तरफ कितने ट्रायंगल है? एक दो तीन, यानी कि बयालीस के बाद तीन ट्रायंगल और मिले जो कि टिल्टेड फॉर्म में थे। उसके बाद इधर भी कितने हैं? एक दो और तीन, तो बयालीस के बाद तीन और फिर से एक तीन, यानी कि बयालीस और तीन पैंतालीस और पैंतालीस और तीन कितना हो गया फोर्टी एट। तो राइट आंसर will be forty eight. जिन्होंने फोर्टी एट किया था उन्होंने बहुत सही किया है, और बिल्कुल जो सिक्सटी वगैरह कर रहे हैं वो गलत आंसर कर रहे हैं। सॉरी, मैं कहना चाहूँगा, मुझे अच्छा नहीं लगता कि आपको बताऊँ कि आप गलत आंसर कर रहे हैं, लेकिन फिर भी मेरा काम ही यही है कि आप जहाँ पे गलती करते हैं वहाँ पे आपको सुधारूं। तो यहाँ पर कितने ट्रायंगल रहेंगे? Forty eight. Very good. Fifty भी आंसर कर रहे हैं, प्लीज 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 फोर्टी एट समझ जाएँ, अब फोर्टी एट है, अगर किसी को डाउट वगैरह हो तो वो उसे टाइप करें। और यहाँ पर आपने देखा, आपने जो अभी सीखा था उसका एक एप्लीकेशन यहाँ पे यूज किया, ठीक है। तो ये हो गया आपका, अ, एक पहला टाइप का फिगर जिसके एप्लीकेशन इस तरह से बन सकते हैं। मैं आपको जब प्रैक्टिस कराऊँगा, क्योंकि अभी मैं आपको कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूँ, मेरा तरीका यही रहेगा, मैं आपको कॉन्सेप्ट पहले पढ़ा दूँगा, फिर उसके बाद प्रैक्टिस कराऊँगा। प्रैक्टिस कराने हम और अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेके आएँगे, इतने भयानक भयानक क्वेश्चन लेके आएँगे जो सीजीएल में पूछे गए हैं, उसी उसी लेवल को रखेंगे, ठीक। तो इतना समझने के बाद अब हम लोग चलते हैं अगले, अ, केस पे कि अगले टाइप का केस कैसा आता है। और इस टाइप का केस जानने के लिए मैं इसको एक नाम दिया हुआ है बाकायदा कि मैं इसको कहता हूँ मीडियन केस। मीडियन यानी कि माध्यिका का केस। और ये बहुत ही अच्छा केस होता है, इससे कई सारे क्वेश्चंस आते हैं। ये देखने में बड़ा आसान लगता है लेकिन इसके आंसर सही नहीं आ पाते। देखिए जरा इसके आंसर कैसे आएँगे। एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, इसमें काउंट करें, मैं वेट करूँगा और प्रॉपरली काउंट करूँगा। देखते हैं, ये है, ये है और ये है। एसएससी का ऑल टाइम फेवरेट, कम से कम पाँच बार ये क्वेश्चन एसएससी ने पूछा है, पाँच बार। आंसर क्या होगा बताएँ, ट्राई करें, ट्राई करें, ट्राई करें। क्या रिपीट करना है, कौन सा रिपीट करना है, इसमें बताएँ कितने ट्रायंगल हैं। हम्म, मोदी जी, शकल मिलती है मेरी मोदी से। हाँ ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। फिलहाल आए, इसमें बताएँ कितने ट्रायंगल हैं। आंसर नहीं आ रहे हैं, आ रहे हैं ten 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 eighteen sixteen, very good very good. कुछ आंसर आए सही जिनको पढ़ के मुझे लगा कि हाँ ये बिल्कुल सही आ रहे हैं। तो यहाँ पर देखेंगे कितने ट्रायंगल हैं। जब भी आपको इस तरह का ट्रायंगल मिले, जब भी आपको इस तरह का त्रिभुज मिले उसमें फिगर ऑफ काउंटिंग में और आपको ट्रायंगल काउंट करने हो तो सबसे पहले एक चीज नोटिस करिएगा। देखिए ये यहाँ से शुरू हो रहा है टॉप से, और ये मीडियन की तरह यूज हो रहा है क्योंकि ये माध्यिका लग रहा है, इसीलिए मैंने इसको मीडियन का केस दिया हुआ है। ये सामने से आगे आया और ये इधर से इधर गया, ये इधर से इधर गया। अब इस तरह के ट्रायंगल को काउंट करने का तरीका क्या है? बिल्कुल जो एप्लीकेशन आपने पढ़ा है, जो चीजें अभी आपने पढ़ी है, उसी का यूज करेंगे। जरा ये बताइए, मैं फिर से इसको दोहरा रहा हूँ यहाँ पर कि यहाँ पर ये कौन, कितने ट्रायंगल हैं यहाँ पर, यहाँ पर कितने ट्रायंगल हैं? बिल्कुल बहुत आसान है, एक दो तीन। तो आप ऐसा मानिए कि इसमें तीन अलग-अलग फिगर जोड़े गए हैं। कौन से? इस पॉइंट को हम लोग इंटरसेक्शन पॉइंट मान लेते हैं, यानी जहाँ से जोड़ा जा रहा है तो एक फिगर ऐसे लगा के, एक फिगर उस साइड से लगा के और एक फिगर इस साइड से लगा के, तीन अलग-अलग फिगर हो गए। और तीन अलग-अलग फिगर हो गए तो इसको काउंट करने का तरीका क्या है? देखिए यहाँ पर इस बेस में कितने हैं? तीन। इस बेस में कितने हैं? तीन। देखिए इस बेस पे एक दो और एक ये बड़ा वाला, और इस बेस पे कितने हैं? तीन, एक दो और एक ये बड़ा वाला। अभी तक मेरे पास कितने ट्रायंगल आ चुके हैं? तीन, तीन छह, तीन नौ। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार फिर से देख लेते हैं कि तीन ट्रायंगल मैं किसकी बात कर रहा हूँ। मैं एक ट्रायंगल इसकी बात कर रहा हूँ, एक ट्रायंगल इसकी बात कर रहा हूँ और एक ट्रायंगल इसकी बात कर रहा हूँ। यानी ओवरऑल यहाँ पर कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं? वन टू एंड थ्री। ठीक है, ऊपर जाते हैं, यहाँ पर भी one two and complete triangle three, one two and complete triangle three. तो यहाँ पर मेरे पास अभी तीन तीन छह तीन नौ ट्रायंगल आ चुके हैं, लेकिन कुछ बाकी है। क्या बाकी है? कॉर्नर पे जाएँगे, यहाँ पर बात करते हैं। ये लाइन यहाँ से लेके यहाँ तक जा रही है, जिसकी वजह से ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है ये दो पार्ट में ब्रेक हो गया है। एक ट्रायंगल ये है और एक ट्रायंगल ये है।
दो ट्रायंगल मिले, मतलब एक ट्रायंगल नीचे साइड आ रहा है, इस साइड चला जा रहा है, और एक ट्रायंगल ऊपर साइड जा रहा है, ये इस साइड जा रहा है। उम्मीद है ये चीज समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पे इस लाइन पर कितने ट्रायंगल हैं? दो। इस कॉर्नर पे दो ट्रायंगल हैं। इस कॉर्नर पे कितने ट्रायंगल हैं? दो। ये एक ऐसे ऊपर जाएगा और एक ऐसे नीचे की ओर चला जाएगा, तो एक ट्रायंगल ये हो गया और एक ट्रायंगल ये हो गया, तो वन एंड टू ये हो गया। और अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर कितने ट्रायंगल हैं? दो। बस यही एक तरीका है। क्या करें, बेस पे काउंट करें, फिर ट्रायंगल को इधर उधर काउंट कर लें, एकदम आसानी से क्वेश्चन निकल आएगा। कितना भी कठिन क्वेश्चन होगा बड़ी आसानी से आप कर लेंगे। तो फिलहाल कितने ट्रायंगल हुए? तीन तीन छह तीन नौ हमारे पास पहले थे, दो दो चार दो छह और आगे, यानी नौ और छह कितना हो गया? पंद्रह। तो पंद्रह तो ये हो गए जो स्मॉल स्मॉल ट्रायंगल थे, और एक है पूरा बड़ा वाला जिसको हमने पहले काउंट नहीं किया है। तो 15 प्लस वन कितना आ गया? 16। तो जो 16 आंसर कर रहे थे वो खुश हो सकते हैं, उनका आंसर एकदम सही था। और बाकी को मैंने अभी अभी सिखाया है, तो यहाँ पर कितने ट्रायंगल है? 16। और इसको याद कर लो, एसएससी पता नहीं क्यों बार बार इसको पूछता रहता है, पता नहीं क्या उसको इनसे प्यार है और इसको छोड़ते ही नहीं है, वो पूछते ही चले जा रहे हैं, पूछते ही चले जा रहे हैं। तो अगर आपका मन कर रहा है तो इसको याद कर लीजिए कि इस फिगर में कितने ट्रायंगल है? 16। कई किताबों में आपको इसका गलत आंसर मिलेगा, वहाँ पे 13 मिलेगा, लेकिन अभी अभी मैंने आपको यहाँ पर 16 ट्रायंगल गिन के दिखाए हैं। तो यहाँ पर कितने ट्रायंगल होंगे? 16। एक बात करते हैं, हम इसको दोबारा से एक नया फिगर लेते हैं और उसमें काउंट करते हैं कितने ट्रायंगल हैं। ये आ गया होगा। मैं उसी फिगर में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर रहा हूँ, एक दो लाइन कम कर दूँगा। आपको बताना है यहाँ पर कितने ट्रायंगल हैं। अब मैंने ये पूरी लाइन कंप्लीट नहीं की है, बस इतना ही बनाया है। अब यहाँ पर कितने ट्रायंगल है इस फिगर में? जी हाँ, वो 16 वाला हो गया है। बाकी का बताएँ, यहाँ पर देखिए कितने ट्रायंगल हैं, how many triangles are there. बिल्कुल उसी फिगर पे है, थोड़ा सा कम हो जाएगा, लेकिन क्या कम होगा वो आपको पता लगाना होगा। फिलहाल आंसर करें, मैं एक आंसर का वेट कर रहा हूँ, अगर मुझे एक भी आंसर सही मिल जाएगा तो उसके बाद मैं शुरू हो जाऊँगा। Please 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 जल्दी से फटाफट से करें इसे, फटाफट से शुरू करते हैं। आ, मैं आपको बेसिक बता दूँ, अभी आपने यहाँ पे जो पहला वाला फिगर काउंट किया था, अगर वहाँ पे मैं सो, आ, कितने काउंट किए थे? 16। अब उस फिगर से क्या कम हो गया है? उस फिगर से एक ये वाली लाइन कम हो गई है। उस फिगर से कौन वाली लाइन कम हो गई? एक ये वाली लाइन कम हो गई, यानी इसको ये फिर से बनाना पड़ेगा मुझे। मैं उस फिगर को फिर से बना दूँ ताकि आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए कि उस फिगर में यहाँ, यहाँ और यहाँ ऐसे लाइन थी, ये लाइन मैंने कम कर दी है। अब जरा देखिए इस लाइन पे कितने ट्रायंगल हैं, 16 थे हमारे पास ये पूरे फिगर में, इस वाले फिगर में 16 थे। अब यहाँ पर कितने ट्रायंगल हैं ये पता करते हैं। अगर हम इसे कम करेंगे तो देखिए दो छोटे वाले तो कम हो जाएँगे, एक ये कम हो जाएगा और एक ये कम हो जाएगा। मैं पेन का कलर चेंज करता हूँ थोड़ा सा।
एक ये कम हो जाएगा और एक ये कम हो जाएगा, तो कितने कम हो गए? दो कम हो गए। लेकिन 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 साथ में ये पूरी लाइन भी तो यहाँ तक आ रही थी, तो ये भी तो कम हो गए। अगर ये लाइन हट जाएगी तो ये पूरा का कंप्लीट ट्रायंगल भी तो खत्म हो गया। तो कितने ट्रायंगल खत्म हो गए? दो बड़े वाले और दो छोटे वाले। तो ओवरऑल मेरे पास कितने ट्रायंगल रह गए? चार कम हो गए, सोलह में से दो छोटे वाले दो बड़े वाले, तो कितना आ गया? सोलह चार बारह। लेकिन ऐसे क्यों बता रहे हो, अभी तो बता रहे थे वैसे काउंट करना है ना, वैसे ही बता देते हैं। भाई साहब ये देखिए कि इस जगह से शुरू करता हूँ तो इस जगह पर कितने ट्रायंगल है इस आधार पर, इस बेस पे कितने ट्रायंगल है? वन, ठीक है ना। अब इस बेस की बात करते हैं, इस बेस पे गौर से देखो नजर मिला के, तो एक दो और तीन, यहाँ पर कितने हैं? तीन, एक दो और एक बड़ा वाला तीन है ना। इस, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से ही लेंगे हम लोग, केवल केवल इस पॉइंट से। यहाँ पे देखें तो एक ये और एक ये, तो यहाँ पे भी तीन है, ठीक है ना। यहाँ पर कितना था? एक, यहाँ पर कितना है? तीन, यहाँ पर कितना है? तीन। पहले आधार काउंट कर लीजिए सारे बेस पर, फिर उसके बाद आप कॉर्नर पे जाइए। कॉर्नर पे जाने के लिए यहाँ से काउंट करना शुरू करते हैं, तो यहाँ से ये लाइन पूरी कंप्लीट हो रही है, इसकी वजह से मतलब ये पूरा का पूरा ट्रायंगल कितने पार्ट में बांटेगी? दो पार्ट में। तो यहाँ पर दो ट्रायंगल आने वाले हैं, यहाँ पर भी ये लाइन यहाँ से यहाँ तक जाएगी तो ये कितने ट्रायंगल आने वाले हैं? दो। और यहाँ पर ये लाइन क्योंकि पूरी नहीं जा पा रही है तो कितने ट्रायंगल रहेगा? जीरो। ये लाइन किसी को बाइसेक्ट नहीं कर पा रही, वो छोटे वाले हम अलग से गिन चुके हैं इसलिए दोबारा नहीं गिनेंगे। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। आंसर तो मैंने पहले ही बता दिया था, उसका आंसर कितना है? बारह। यहाँ पर शुरू करते हैं तो देखिए दो गिन लेते हैं, दो एक तीन, दो पाँच, तीन आठ और तीन ग्यारह और एक बड़ा वाला। ये बड़ा वाला बहुत परेशान करता है। हमारे कानपुर में एक कहावत है, तुम बहुत बड़े वाले हो, तो ये जो बड़ा वाला है ना ये बहुत परेशान करता है। तो ये बड़ा वाला हम छोड़ना नहीं है, पकड़ के रखना है इसको बड़े वाले को। तो ये है बड़ा वाला, तो ये हो गया हमारे पास बारह ट्रायंगल। एक और क्वेश्चन डिस्कस करूँगा मैं, एक और, एक और, एक और, एक और। इतना टाइम लगेगा क्या? बिल्कुल आपको समझाने के लिए तो मुझे थोड़ा बहुत टाइम लगना ही है, लेकिन अगर आप इसे प्रैक्टिस में ले लेंगे तो इसे फौरन कर ले जाएँगे। चलिए एक मैं क्वेश्चन और दे रहा हूँ, उसको ट्राई करिए। फिर नेक्स्ट टाइम पे हम लोग कुछ और अच्छे क्वेश्चन लेके आएँगे। यहाँ पर मैं थोड़ा सा, मुझे ज्यादा जगह की जरूरत है इसलिए मैं इधर आ गया हूँ। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, लेकिन क्या करूँ, मुझे पढ़ाना पड़ता है हर बार, कहीं, कहीं छूट ना जाए। बनाता ही जाऊँगा मैं, इसे रोकूँगा नहीं, आपके सामने बनता जा रहा है, बनता जा रहा है। आप केवल इतने ही बता दीजिए कितने ट्रायंगल हैं। How many triangles are there in this figure? इस फिगर में बताइए कितने ट्रायंगल हैं। एक्चुअल में तो क्या होता है कि सारे क्वेश्चन ट्रिक पे नहीं चलते, सारे क्वेश्चन ट्रिक पे नहीं चलने की वजह से ही कुछ ना कुछ हमें काउंटिंग करनी पड़ती है। और ये जो बेसिक फिगर है इसमें आपको काउंटिंग करनी पड़ेगी, इसमें पार्टिकुलर कोई ट्रिक नहीं लग पाएगी। और बिल्कुल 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 यहाँ पर करना पड़ेगा आपको, थोड़ा सा काउंटिंग करिए, थोड़ा सा आंसर करिए, मैं देखता हूँ। Dance with Vishal Chauhan 15, sorry बेटा यहाँ पे थोड़े से ज्यादा है। पीडीएफ मिलेगी, बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी। आज मेरा पहला क्लास था, मैं प्रिपेयर नहीं था आपको पढ़ाने के लिए, लेकिन अचानक से मुझे आना पड़ा, तो फिर यहाँ पर अब मैं कंटिन्यू रहूँगा। डेली शाम को सात बजे आपसे मुलाकात करेंगे हम लोग। तो फिलहाल इस क्वेश्चन को कंटिन्यू करते हैं। ये, ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि कितने आएँगे। हाँ, कुछ लोग आंसर कर रहे हैं इक्कीस, सत्ताईस, ट्वेंटी वन, फोर्टी टू।
Twenty five, twenty one, twenty, अरे fifteen, O O O O O my God, सब गलत आंसर कर रहे हैं। प्लीज प्लीज प्लीज, हाँ कुछ सही कर रहे हैं, कुछ अब आने लगे थे, बीच में सही आने लगे थे। अब चलिए इसको देखते हैं कैसे काउंट करेंगे। देखिए इसको काउंट करने का एक, एक ही तरीका है। कुछ लोग सही है लेकिन सही आंसर क्या होगा ये देखते हैं। जब भी आप किसी ऐसे फिगर में फंस जाएँ जहाँ लगे कि कोई ट्रिक नहीं लग रही, जहाँ लगे कि कोई मेहनत नहीं काम आ रही, जहाँ लगे कि यार ये तो बर्बाद हो गए, ये तो क्वेश्चन हम गलत करने वाले हैं, तो उसको करने का सिंपल सा एक तरीका है, सीक्वेंस से काउंटिंग करें। सीक्वेंस से काउंटिंग करने का तरीका मतलब यह है कि पहले एक ट्रायंगल बनाए, बना लिया। अब ध्यान रखेंगे जब भी आप एक ट्रायंगल के बीच में एक ट्रायंगल बनाते हैं तो उस ट्रायंगल के बीच में एक ट्रायंगल बनाने से आपके कितने ट्रायंगल बनते हैं? चार। कितने बनेंगे? चार। अब पूछो चार कहां से है? एक, दो, तीन, चार। ये चार नहीं है, चार छोटे छोटे हो गए, एक बड़ा वाला छोड़ देते हैं बड़े वाले को। अभी अब ये ध्यान रखना कि अगर आप एक ट्रायंगल इंट्रोड्यूस करोगे तो उससे कितने ट्रायंगल बनेंगे? चार। लेकिन कभी भी किसी भी ट्रायंगल पे अगर आप एक मीडियन खींचते हो तो उससे दो ट्रायंगल बनते हैं, छोटे छोटे। बड़े वाला तो काउंटिंग में है, यानी कि यहां पर अगर मैं ये लाइन खींचूंगा तो कितना ट्रायंगल बनेगा? एक ट्रायंगल मेरा ये हो गया, ये वाला, और एक ट्रायंगल मेरा ये हो गया। मतलब मैं इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूं, मैं और इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूं। तो यहां पे दो ट्रायंगल बन गए। अब मुझे पता चल गया कि अगर मैं ट्रायंगल बनाता हूं तो चार बनते हैं, लेकिन अगर मैं लाइन बनाता हूं तो कितने बनते हैं? दो। बस काम शुरू हो गया। कितने ट्रायंगल थे? एक, दो, तीन, चार। यहां पे रुकिए थोड़ा सा, ये पूरा फिगर था, इस पूरे फिगर में शुरू करते हैं। यहां पर मेरे पास कितने ट्रायंगल है? पांच। भाई एक, दो, तीन, चार छोटे वाले, एक बड़ा वाला, पांच हो गया। अब मैं क्या करता हूं, एक लाइन बनाता हूं, कितने बनेंगे? दो। एक लाइन बनाता हूं, कितने बनेंगे? दो। एक लाइन बनाता हूं तो कितने बनेंगे? दो। यानी दो, दो, चार, दो, छह, तो कितने हो गए? छह और पांच ग्यारह। अभी तक ग्यारह है, इतने फिगर में सिर्फ ग्यारह है, इतने फिगर में सिर्फ ग्यारह है। हाँ वेरी गुड, बहुत सही लोग, सब, सभी लोग सही आंसर करने लगे हैं अब। इसके बाद अगर मैं एक ट्रायंगल यहां पर बनाऊंगा तो ये अंदर वाले पार्ट के अंदर एक ट्रायंगल बना, मैंने बताया ट्रायंगल से कितने बढ़ते हैं? चार, तो ट्रायंगल से चार और बढ़ जाएंगे, तो ग्यारह चार कितना हो जाएगा? पंद्रह। कुछ भी गिन नहीं रहा हूं मैं, बस काउंटिंग कर रहा हूं। तो ग्यारह और चार कितना हो गया? पंद्रह। पंद्रह के बाद एक लाइन और बनाते हैं, फिर एक लाइन और बनाते हैं, फिर एक लाइन और बनाते हैं। आपको पता है एक लाइन से कितने ट्रायंगल बनेंगे? दो। हमने कितनी लाइनें बनाई है? तीन। एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, तीन दूनी कितना हो जाएगा? छह। तो पंद्रह और छह कितना हो गया? Twenty one. Very good, यहां पर ट्वेंटी वन तक पहुंच गए हम। अब कुछ बचा है एक और ट्रायंगल। देखिए अपने पूरा फिगर बना लिया, सिर्फ इतना ट्रायंगल बचा हुआ है। तो आपको पता है कि जब आप एक ट्रायंगल बनाते हैं तो वहां पर कितने ट्रायंगल बढ़ जाते हैं? एक ट्रायंगल से चार बढ़ते हैं, चार। तो ये हो गया इक्कीस और चार कितना हो गया? 25। यानी हमारा फाइनल आंसर है 25। तो जो लोग 25 आंसर कर रहे थे, बहुत सारे लोग 25 आंसर कर रहे थे, कुछ लोग 42 भी कर रहे हैं, अभयपाल 42 एंड, uh, 25 एंड 19। तो सही आंसर हमारा कितना है? 25। मुझे लगता है ये आपको ज्यादा समझ में नहीं आया होगा, इसलिए मैं इसको दोबारा समझाने जा रहा हूं। बिल्कुल बिल्कुल दोबारा समझाने जा रहा हूं। मैं आपकी आत्मा की आवाज सुन सकता हूं, थोड़ा सा अंतर्यामी टाइप का हूं मैं। फटाक से मैं इसको फिगर बनाता हूं, लेकिन आपको क्या समझना था कि जब भी इस तरह का फिगर आएगा तो आपको काउंटिंग कैसे करनी है। जब भी इस तरह का फिगर आएगा तो आपको काउंटिंग करते टाइम सबसे पहले एक ट्रायंगल बनाना है, बेसिक ट्रायंगल बनाना है। बिल्कुल यहां पर कितने ट्रायंगल है? एक। लेकिन अगर मैं एक ट्रायंगल अंदर बना देता हूं तो एक ट्रायंगल अंदर बनाने से कितने ट्रायंगल बनते हैं? चार। चार ट्रायंगल बनते हैं। तो यहां पर मेरे पास अंदर कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, और सबसे बड़ा वाला एक ट्रायंगल, चार और एक कितने हो गए? पांच। मेरे पास पांच ट्रायंगल आ चुके हैं। इसके बाद अगर मैं लाइन बनाऊंगा तो कितने ट्रायंगल बनेंगे?
लाइन बनाने से दो बनते हैं, ट्रायंगल बनाने से चार बनते हैं, लाइन बनाने से दो बनेंगे। तो एक लाइन बनाई दो, एक और लाइन बनानी दो, एक और लाइन बनानी दो, तो दो दो चार दो कितना हो गया छह, तो छह और पांच कितना हो गया ग्यारह। उम्मीद है ये चीज समझ में आ गई होगी। तो ग्यारह तक पहुंच गए हैं। फिर और काम करते हैं इसके ऊपर, अंदर एक लाइन बनाते हैं। एक ट्रायंगल जब जब बनाओगे चार बनेंगे, बस बशर्ते वो तीनों तीनों साइड से जुड़ना चाहिए। रूल समझ में आ गया, तीनों साइड से जुड़ेगा तो चार बनेंगे। तो ग्यारह के बाद एक दो तीन चार, यानी ग्यारह और चार कितना हो गया पंद्रह। अभी तक मेरे पास पंद्रह आ गए हैं। अब मैं यहां पे फिर लाइन बना रहा हूं, एक दो और तीन, तो ये पंद्रह और छह कितना हो गया ट्वेंटी वन। उम्मीद है इतना समझ में आ गया होगा, बस थोड़ा सा रह गया है, खत्म करते हैं। ये हो गया, यहां पर इसको ऐड किया तो एक ट्रायंगल बनाया, इससे कितने बढ़ जाएंगे चार और बढ़ जाएंगे, तो इक्कीस और चार कितना हो गया पच्चीस। उम्मीद है ये चीज समझ में आ गई होगी। तो यहां पर ओवरऑल मेरे पास कितने ट्रायंगल है पच्चीस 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 पच्चीस। माफी चाहूंगा थोड़ा सा टाइम खत्म हो रहा है, लेकिन अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें। जितना आप इसे लाइक करेंगे उतना मैं मोटिवेट रहूंगा। हाँ, मुझे एक्सपीरियंस है, मुझे पता चलता है कि आपको समझ में कितना नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो इन सारी चीजों को मैं ध्यान में रखूंगा। पीडीएफ आपको मिल जाएगी, आपको किसी भी चीज के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। तो उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी, मैं आपको अच्छा लगा हूँ। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज जरूर से कमेंट पे लिखिए। और अब हमारे पास चलने का समय हो गया, नेक्स्ट क्लास में बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन लेके आऊंगा। आज अचानक से आया इसलिए उतना प्रिपेयर नहीं था, उतना अच्छा क्वेश्चन नहीं लेके आ पाया, लेकिन कल बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आने वाले, देखे नहीं होंगे ऐसे क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूं कि आप भी यहाँ पर लाइव बने रहेंगे, सात बजे आएंगे। कल मैं वेट करूंगा आप सभी का। आज हमारे पास लगभग आ, आज हमारे पास लगभग काफी सारे लोग लाइव थे, डेढ़ हजार के आसपास लोग लाइव थे, तो कल और होना चाहिए, और ज्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि वो भी और आए। और मैं कोशिश करूंगा कि आपकी रीजनिंग को इतना निखार दूं, इतना अच्छा बना दूं कि आपको लगभग मेरे बराबर ही आने लगे, इतना ही कर सकता हूं, ठीक है। तो ओके दोस्तों, धन्यवाद, thank you, thank you so much, thank you so much walking watching this and please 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 इसको लाइक जरूर करिए, शेयर जरूर करिए और कमेंट जरूर करिए। अच्छे कमेंट आ रहे हैं, thank you so much, thank you so much. तो कल मिलते हैं uh, इसी टाइम सात बजे। Okay, thank you.